Hello my friends, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं सहरी करन के फायदे और नुकसान पर निबंद. तो चलिए दोस्तों लिखना शुरू करते हैं. सहरी करन के फायदे और नुकसान परिचय सहरी करन एक प्रकिरिया है, जिसमें लोग गाओं और ग्रामिन छेत्रों से सहरों में जा रहे हैं, या एक समाज, अथव्यास्था और वातावरन में परिवर्तन लाता है. सहरी करन के कई फायदे और नुकसान भी हैं. सहरी करन के फायदे पहला, रोजगार का अवसर सहरी सुईधाओं की उप्लब्धता से लोगों का जिवन अस्तर बहतर होता है, शिक्षा, स्वास्थे सेवाएं और अथिकारिक सुईधाओं उप्लब्ध होती हैं. तीसरा, विकास की गती सहरों में विकास की गती तेज होती है नई तकनीकों का उप्योग और नए वेवसाओं की सुरवात सहरों के विकास में महत्वपुन भूमिका निभाती है सहरी करन के नुकसान पहला, प्रदूशन सहरों में वायू, जल और ध्वनी परदूशन की समस्या होती है यह स्वास्त के लिए हनिकारक हो सकता है और परियावरन को नुकसान पहुचा सकता है दूसरा, जगह की कमी सहरी करन के साथ अधिक लोगों का सहरों में आना एक जगह की कमी का कारण बन सकता है इससे आवास की किमते बढ़ सकती है और लोगों को जीवन की कठनायों का सामना करना पढ़ सकता है तीसरा, सामाजिक समस्याएं सहरी जीवन में अकेला पन, तनाव और समाजिक दूरी जैसी समस्याएं बढ़ सकती है यह लोगों के भी समाजिक अपात कारिंता को बढ़ा सकता है निशकर्स सहरी करन से विकास तो होता है लेकिन स्विधाओं के भी बहुत अविशक्ता होती है सहरी करन के प्रकिरिया को समझना और इसके फायदे और नुपसान को ध्यान में रखते हुए इसके परभावों को संतुरिट करना महत्वपूर्ण है तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपके लिए हलफुल होती है तो प्लेज आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें धन्यवाद